हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel E S smart classes में। बिहार में stet के आवेदन आज से स्टार्ट हो गए हैं चौदह दिसंबर से। कौन कौन इस फॉर्म को भर सकते हैं, पेपर फर्स्ट किसके लिए है, पेपर सेकंड किसके लिए है, कितना टाइम मिलेगा आपको, कितने क्वेश्चन आएंगे, साथ ही में निगेटिव मार्किंग होगी या नहीं, कैसे होगा एग्जाम, सीबीटी मोड या ऑफलाइन मोड, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसी अपडेट आपको आगे भी मिलती रहे। ये देखिए, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना द्वारा ये जारी किया गया है। इसमें संपूर्ण जानकारी है, आपको एक एक करके सारी चीज़ें यहाँ पर मैं आपकी क्लियर कर दूंगी। सबसे पहले तो आप देख लीजिए कि पेपर फर्स्ट किसके लिए है, पेपर सेकंड किसके लिए है। तो एतद द्वारा माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा stet जो है दो हज़ार चौबीस में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थियों एवं संबंधितों को सूचित किया जाता है कि निदेशक माध्यमिक शिक्षा शिक्षा विभाग बिहार पटना के पत्रांक की संख्या दी हुई है, देखिए, के द्वारा प्राप्त निर्देश के आलोक में माध्यमिक कक्षाओं के लिए निर्धारित पाठ्यक्रम के अनुसार पेपर फर्स्ट माध्यमिक के लिए, मतलब नाइन्थ टेंथ के लिए पेपर फर्स्ट है, और के तहत आने वाले विषय तथा उच्च माध्यमिक कक्षाओं के लिए निर्धारित पाठ्यक्रम के अनुसार पेपर सेकंड उच्च माध्यमिक के लिए। तो देखिए, इलेवंथ ट्वेल्थ के लिए जो वैकेंसी आएंगी उसके लिए आपको stet का पेपर सेकंड पास होना चाहिए और नाइन्थ टेंथ वाली जो वैकेंसी आएंगी उसके लिए आपको stet का पेपर फर्स्ट पास होना चाहिए। बिहार में T R E three point O की घोषणा तो देखिए पहले ही की जा चुकी है कि अगस्त में फिर से शिक्षक बहाली होगी, तो जिनका भी नाइन्थ टेंथ को भरना हो और इलेवन ट्वेल्थ का भरना हो वो stet का फॉर्म जरूर डालेंगे। नेक्स्ट है देखिए, पात्रता परीक्षा के प्रश्न बहुविकल्पी होंगे, प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा, निगेटिव मार्किंग यहाँ पर आपकी कोई नहीं होने वाली है। नेक्स्ट देखिए, पेपर फर्स्ट की माध्यमिक की बात करें तो यहाँ पर सब्जेक्ट जो दिए हुए हैं परीक्षा के विषय, तो माध्यमिक कक्षाओं के लिए निर्धारित पाठ्यक्रम के अनुसार पेपर फर्स्ट के तहत आने वाले विषय तथा उच्च माध्यमिक कक्षाओं के लिए निर्धारित पाठ्यक्रम के अनुसार पेपर सेकंड उच्च माध्यमिक के तहत आने वाले विषय का विवरण निम्नवत है। तो देखिए यहाँ पर ये सारे सब्जेक्ट दिए हुए हैं। इसका जो ये पीडीएफ है मैं अपने व्हाट्सएप टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगी, वहाँ से इसको आप लोग चेक कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए, इन सभी सामान्य विषयों के लिए एग्जाम होगा, जो भी आपका सब्जेक्ट हो उसको आप ले सकते हैं। साथ ही में शैक्षणिक योग्यता की बात कर लें तो देखिए, विषय समूह से में कम से कम विनिर्दिष्ट विषय समूह में जो भी आपका सब्जेक्ट हो उसमें कम से कम पचास प्रतिशत अंक सहित किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक अथवा स्नातकोत्तर में अथवा इसके समतुल्य उत्तीर्ण एवं राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद से मान्यता प्राप्त संस्थान से शिक्षा में स्नातक, मतलब ये देखिए बीएड वालों के लिए है, याद रखिएगा, बीटीसी वालों के लिए नहीं। बीटीसी वाले नाइन्थ टेंथ और बीटीसी या डीएलएड वाले नाइन्थ टेंथ इलेवन ट्वेल्थ नहीं जा सकते, वो वन टू फाइव के लिए हैं। साथ ही में जिनका स्नातक प्लस डीएलएड है वो सिक्स टू एट में भी भर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर देखिए बात की जा रही है बीएड वालों की, अथवा किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक अथवा स्नातकोत्तर में कम से कम पैंतालीस प्रतिशत अंकों सहित स्नातकोत्तर तथा तेरह ग्यारह दो हज़ार दो को अधिसूचित राष्ट्रीय अध्यापक परीक्षा परिषद मान्यता के लिए आवेदन पत्र आवेदन पत्र जमा करने की समय सीमा, अध्यापक शिक्षा कार्यक्रमों की मान्यता के लिए मानदंडों और मानकों का निर्धारण तथा नए पाठ्यक्रम और प्रशिक्षण शुरू करने के लिए अनुमति विनियम दो हज़ार दो तथा दस बारह दो हज़ार सात को अधिसूचित राष्ट्रीय अध्यापक परीक्षा परिषद मान्यता मानदंड क्रियाविधि विनियम 2007 के अनुसार राष्ट्रीय अध्यापक परीक्षा परिषद से मान्यता प्राप्त संस्थान से शिक्षा में स्नातक बीएड। तो देखिए बीएड वालों के लिए है इसमें। नेक्स्ट देखिए राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद से मान्यता प्राप्त किसी भी संस्थान संस्थान से विनिर्दिष्ट विषय विषय समूह में बीएड, बीएससी एड की चार वर्षीय उपाधि। ये तो देखिए बीएड हो या तो बीएससी एड होता है चार वर्ष की, तो उसकी उपाधि हो। उच्च माध्यमिक की देखिए बात करें पेपर सेकंड उच्च माध्यमिक की, तो ये देखिए सारे सब्जेक्ट हैं यहाँ पर। इन, इन ये सब्जेक्ट अगर आपके हैं तो आप इनमें से अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी सब्जेक्ट हो, सभी सब्जेक्ट के लिए यहाँ पर देखिए एग्जाम होने वाला है। साथ ही में इसके लिए भी देखिए बीएड ज़रूरी है, जिनका बीएड होगा वही इसको भर पाएंगे। नेक्स्ट देखिए पाठ्यक्रम की बात कर लेते हैं तो पेपर फर्स्ट के तहत आने वाले विषयों के लिए राज्य के विश्वविद्यालयों में लागू स्नातक स्तरीय पाठ्यक्रम तथा पेपर सेकंड उच्च माध्यमिक के तहत आने वाले विषयों के लिए राज्य के विश्वविद्यालय में लागू स्नातक प्रतिष्ठा स्तरीय पाठ्यक्रम यहाँ पर होगा। तो देखिए दोनों में स्नातक स्तरीय पाठ्यक्रम होने वाला है, लेकिन जो आपका उच्च माध्यमिक का होगा इसका थोड़ा सा जो क्वेश्चन होंगे थोड़ा सा हाई लेवल के रहेंगे। नेक्स्ट देखिए प्रश्न पत्र का पैटर्न कैसा होगा, तो माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा में पूछे जाने वाले प्रश्नों में सौ अंक निर्दिष्ट विषय वस्तु से होंगे, पचास अंक शिक्षण कला अन्य दक्षताओं पर आधारित होंगे। तो देखिए डेढ़ सौ अंक का आपका पेपर होगा जिसमें पचास अंक आपके शिक्षण कला और अन्य दक्षता जो शिक्षण संबंधी पेडागॉजी आती है वो सब होंगे, और जो आपके सौ क्वेश्चन होंगे वो सब्जेक्ट के जो सब्जेक्ट आप चूज करेंगे उसी से पूछे जाएंगे। अर्हता की बात करें तो देखिए भारत आवेदक भारत का नागरिक हो, भारत का कहीं का भी नागरिक देखिए आवेदन कर सकता है, ऐसा नहीं कि केवल बिहार का बस कर सकता है। बिहार राज्य विश्वविद्यालय अध्यापक नियुक्ति नियमावली 2023 द्वारा निर्धारित योग्यता अर्हताधारी उम्मीदवार माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा में परीक्षार्थी हो सकते हैं। नेक्स्ट देखिए माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा स्टेट 2024 में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग एवं दिव्यांग के अभ्यर्थी की शैक्षणिक एवं प्रशैक्षणिक योग्यता के न्यूनतम निर्धारित अर्हतांक में पाँच प्रतिशत की देखिए यहाँ पर इनको छूट दी जाने वाली है। उम्र सीमा की बात करें तो माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2024 में सम्मिलित होने वाले होने हेतु अभ्यर्थियों को दिनांक एक आठ दो हज़ार चौबीस को न्यूनतम आयु सीमा इक्कीस वर्ष की होगी। तो देखिए एक एक आठ दो हज़ार चौबीस तक में आपकी न्यूनतम आयु पूरी होनी चाहिए। तो ये देखिए न्यूनतम आयु है। सामान्य प्रशासन विभाग बिहार पटना के संकल्प संख्या दो सौ चौरानवे ग्यारह दो हज़ार सोलह द्वारा उल्लिखित प्रावधानानुसार कोटिवार उम्मीदवारों की अधिकतम आयु निम्नवत होगी। तो देखिए अधिकतम आयु की बात करें तो अलग अलग कोटि की अलग अलग होगी, लेकिन न्यूनतम आयु सभी के लिए इक्कीस वर्ष ही होगी। अनारक्षित पुरुषों की देखिए सैंतीस वर्ष, अनारक्षित महिला की चालीस वर्ष, पिछड़ा वर्ग की चालीस वर्ष, अति पिछड़ा वर्ग पुरुष महिला दोनों की चालीस वर्ष, अनुसूचित जाति की पुरुष महिला चालीस वर्ष, अनुसूचित जनजाति दोनों की पुरुष महिला की बयालीस वर्ष। तो ये देखिए यहाँ पे आपकी ये अधिकतम आयु हो गई और न्यूनतम आयु इक्कीस वर्ष कन्फर्म ही हो गया है।
नेक्स्ट देखिए बात करेंगे कि उत्तीर्णांक क्या होगा, कितने नंबर से आप उत्तीर्ण होंगे। तो अलग अलग कैटेगरी के लिए देखिए अलग अलग दिया हुआ है। सामान्य प्रशासन विभाग के संकल्प संख्या तेईस चौहत्तर दिनांक सोलह सात दो हज़ार सात के आलोक में माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा दो हज़ार चौबीस का उत्तीर्णांक निम्नवत है। तो देखिए सामान्य कोटि के जो हैं उनका पच्चीस परसेंट अंक होना चाहिए, मतलब एक सौ पचास में आपका पचहत्तर अंक होना चाहिए। और पिछड़ा वर्ग की बात करें तो पैंतालीस दशमलव पाँच प्रतिशत, अत्यंत पिछड़ा वर्ग बयालीस दशमलव पाँच प्रतिशत, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति चालीस प्रतिशत, दिव्यांग के लिए देखिए चालीस परसेंट और महिला के लिए भी चालीस परसेंट यहाँ पर उत्तीर्णांक रखा गया है। नेक्स्ट देखिए बात करेंगे प्रमाण पत्र की। तो देखिए इससे आपको कोई जॉब नहीं मिलने वाली, कोई नौकरी नहीं मिलने वाली, बल्कि एक प्रमाण पत्र मिलेगा जिससे आप आगे आने वाली वैकेंसी में फॉर्म डाल सकते हैं। जैसे आपका यूपी टेट सी टेट चलता है वैसे ही ये भी है। तो ये बिहार में चलता है ये स्टेट। माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा दो हज़ार चौबीस में पेपर फर्स्ट पेपर सेकंड में उत्तीर्ण सभी अभ्यर्थियों को उत्तीर्णांक प्रमाण पत्र निर्गत किया जाएगा। तो देखिए यहाँ पर आप जब पास हो जाएंगे तो आपको प्रमाण पत्र दिया जाएगा और ये प्रमाण पत्र की जो वैधता होगी जीवन पर्यंत लाइफ टाइम होगी। इसके बाद आपको दोबारा नहीं देना पड़ेगा ये स्टेट अगर आप एक बार पास हो जाते हैं। नेक्स्ट देखिए परीक्षा शुल्क की बात करें तो सामान्य वर्ग आर्थिक रूप से कमजोर, सामान्य वर्ग पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए पेपर फर्स्ट के लिए नौ सौ साठ रुपये है। पेपर सेकंड के लिए यहाँ पर पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड दोनों का जो डालते हैं उनके लिए चौदह सौ चालीस है और अगर केवल एक का आप डालते हैं तो नौ सौ साठ रुपये है। अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति दिव्यांग की बात करें तो अगर केवल एक पेपर डालते हैं आप, पेपर फर्स्ट हो या पेपर सेकंड, अगर केवल एक पेपर डालेंगे तो सात सौ साठ रुपये और अगर दोनों डालेंगे तो ग्यारह सौ चालीस रुपये। ऐसे ही इसमें भी है देखिए केवल एक पेपर के लिए नौ सौ साठ, दोनों के लिए चौदह सौ चालीस। नेक्स्ट देखिए नॉर्मलाइजेशन। तो देखिए एग्जाम जो होता है वो कई दिनों में होता है। साथ ही में एक चीज़ यहाँ पर देख लीजिए कि जो आपका एग्ज़ाम होगा सीबीटी मोड में होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा ये। कंप्यूटर में आप लोगों को एग्ज़ाम देना होगा और सीबीटी मोड में विधि से आयोजित की जाने वाली जो परीक्षाएं होती हैं कई दिनों में देखिए संपन्न होती हैं, ज़्यादा समय लगता है इसमें, एक से अधिक पालियों में तथा तिथियों में की जाती हैं। ऐसी परीक्षाएं समानतः अलग अलग पालियों के प्रश्न पत्रों के अलग अलग कठिनाई स्तर होता है। तो देखिए जिस पाली का ज़्यादा कठिनाई स्तर होगा, किसी पाली का कम कठिनाई स्तर होगा, तो उसी के हिसाब से नॉर्मलाइजेशन नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा और ये जो एग्जाम होगा आपका इसमें नॉर्मलाइजेशन अपनाकर परीक्षा फल प्रकाशित किया जाएगा। नेक्स्ट देखिए प्रवेश परीक्षा की अवधि। तो कंप्यूटर बोझ कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। विधि से आयोजित माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा stet 2024 की अवधि डेढ़ सौ मिनट है, ढाई घंटा मतलब डेढ़ सौ क्वेश्चन देखिए आपके रहेंगे और ढाई घंटे का समय रहने वाला है। साथ ही में यहाँ पर देखिए अभी एग्जाम डेट घोषित नहीं की गई है, जल्द ही आपकी एग्जाम डेट भी घोषित कर दी जाएगी। मैं अपने चैनल के माध्यम से आपको बता दूंगी। ऑनलाइन परीक्षा आवेदन पत्र भरने और परीक्षा शुल्क जमा करने की तिथि। तो उक्त परीक्षा में सम्मिलित होने हेतु केवल निर्धारित अर्हता रखने वाले अभ्यर्थियों में सिर्फ ऑनलाइन आवेदन के माध्यम से परीक्षा आवेदन पत्र परीक्षा का शुल्क दिनांक चौदह बारह दो हज़ार तेईस से अपराह्न साढ़े चार बजे से दिनांक दो एक दो हज़ार चौबीस तक स्वीकार किए जाएंगे। तो देखिए ऑनलाइन आवेदन आप कब से कब तक कर सकते हैं। आज से आपके ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो गए हैं। आज चौदह दिसंबर है, चौदह दिसंबर से दो जनवरी तक आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। एग्जाम डेट अभी घोषित नहीं हुई, जैसे ही घोषित हो जाएगी मैं आपको बता दूंगी।
बाकी देखिए यहाँ पर सारी चीज़ें दी हुई हैं कि कैसे आपको ऑनलाइन आवेदन भरना है, ओटीपी आएगा, उसके बाद फॉर्म भरना है, पंजीकरण करना है, सारी चीज़ें यहाँ पर दी हुई हैं। इसका पीडीएफ मैं शेयर कर दूँगी, वहाँ से आप लोग चेक करके ऑनलाइन आवेदन भर सकते हैं। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही में जो भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसी अपडेट आपको आगे भी मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.